हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो सेकंड ओडीआई खेला जाएगा। जानेंगे इस वीडियो में कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो आज हमारी टीम में होने चाहिए, नहीं होने चाहिए। इंपॉर्टेंट गाइडेंस, इंपॉर्टेंट इन्फो, जो सारी चीज़ें आपको काम देगी आपको अपनी खुद की टीम बनाने में। तो अगर आप खुद से अपनी टीम बनाना सीखना चाहते हैं तो बहुत सही वीडियो पे आएँ, इंपॉर्टेंट गाइडेंस शेयर किया जाएगा। प्लीज़ पूरा वीडियो देखना विदाउट स्किप किए। और इस वीडियो के बाद यदि कोई फर्दर अपडेट आता है आफ्टर टॉस के बाद, कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, सारी चीज़ें टेलीग्राम पे कन्वे करते हैं बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाओ जुड़ जाओ। और यदि बाई चांस आपने टेलीग्राम लीव कर दिया, फिर से आपको जुड़ना है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आओ। इसी यूट्यूब चैनल पर Fantasy Buzz सर्च करके आपको हमारे टेलीग्राम सॉरी टेलीग्राम का लिंक हमारे इस यूट्यूब चैनल के हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, हर एक वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से हमारे Telegram Channel पर दोबारा आ सकते हो, क्योंकि देखो बहुत सारे स्कैम हो सकते हैं, लोग बहुत ज़्यादा ठगने की कोशिश करते हैं आप लोगों को, आ, बस तो प्लीज़ उनके स्कैम से दूर रहो, अपना खुद का आ, मतलब कॉमन सेंस यूज़ करके और सही जगह पे आओ, ठीक है। बाकी देखो ये जो मैच है वो शारजाह क्रिकेट स्टेडियम पे खेला जाएगा। देखो ओवरऑल ओवरऑल यहाँ पे 26 मुकाबलों में एक सौ इक्यावन का एवरेज स्कोर है, बट लास्ट मैच में आप देखेंगे थोड़ा सा ये इस तरीके से परफॉर्मेंस रहा। पाकिस्तान ने बयानवे रन बनाए, अफगानिस्तान ने चेज कर लिया, स्पिनर को छः, पेसर्स को सात विकेट मिले। पाकिस्तान की बैटिंग थोड़ी इनएक्सपीरियंस थी और अफगानिस्तान का स्पिन अटैक मजबूत था, और ये भी था कि ये थोड़ा सा स्लो विकेट था, जैसे लास्ट मैच में मैंने आपको बता दिया था कि ये थोड़ा स्लो विकेट रहेगा, तो उस तरीके से ये होना ही था। और अफगानिस्तान की टीम ने चार विकेट खुद ही चेस करते हुए, क्योंकि पाकिस्तान की बॉलिंग थोड़ी मजबूत है, तो ये चीज़ देखने मिला। बट देखो ये सिनेरियो में आपको आगे चलने से पहले एक चीज़ बता के चलूँ, यहाँ पे दो टाइप के सरफेस यूज़ होते हैं। एक सरफेस ऐसा रहता है जिसमें आपको ये देखने मिलेगा कि यार फ्लैट विकेट है और रन्स बन रहे हैं। एक विकेट, एक सरफेस ऐसा रहता है जिसमें थोड़ा स्लोनेस रहता है और वहाँ पे स्पिनर्स को अच्छा खासा असिस्ट मिलता है। तो ये वाला जो स्लो एंड ड्राई विकेट था मैंने लास्ट मैच में बता भी दिया था। तो अभी ये नहीं पता कि सेकंड मैच में कौन सा विकेट यूज़ होने वाला है, जैसे ही पता चलता है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। वैसे थोड़ा कम पता चलता है, बट जब भी पता चलेगा मैं आपको कंफर्म करने की कोशिश करूंगा कि हाँ ये विकेट यूज़ हो रहा है, ठीक है। हालांकि कभी कभार जब पता भी चलता है ना तो ऐसा रहता है कि यार उसके जस्ट उल्टा हो जाता है, क्योंकि वो ऑफिशियल नहीं रहता है, तो उस पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता है। बट ऑफिशियली पिच रिपोर्ट जो आएगा वो मैं बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अब देखो ये तो अभी कल के मैच की बात हो गई, मतलब जो पहला मैच हुआ था। बाकी एशिया कप में यार रिसेंटली मोस्ट रिसेंट चार मुकाबले खेले गए थे, जिसमें तीन मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम जीती थी। एक सौ अड़तालीस का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, सेकंड इनिंग का एक सौ बत्तीस का एवरेज स्कोर। स्पिनर्स ने यहाँ पे छब्बीस तो पेसर्स ने उन्नीस, ठीक है। तो ओवरऑल एक न्यूट्रल विकेट मानते हुए चलना जिस तरीके से ये मैचेस में आपको दिख रहा है। बाकी जब अगर पता चलेगा कि फ्लैट विकेट यूज हो रहा है, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है, तो मैं कन्वे कर दूंगा टेलीग्राम पे। बट अभी के लिए हमें ओवरऑल न्यूट्रल विकेट मानते हुए चलना है, क्योंकि अभी हमें नहीं पता है। बाकी जब पता चल जाएगा तो हम उसके अकॉर्डिंग टीम बना लेंगे, कौन सा प्लेयर स्लो विकेट पे अच्छा खेलता नहीं खेलता वो तो मैं आपको बता ही दूंगा। तो उस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि हाँ हम इस तरीके से चेंजेस कर सकते हैं, मैं समझा दूंगा, ठीक है।
तो ये चीज़ें समझ के रखना। बाकी जो एशिया कप के चार मुकाबले खेले गए थे वो चारों मुकाबले यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस मैच में स्पिन को कितना विकेट मिला, कितने रन बने, ठीक है। बाकी ओवरऑल चार मुकाबले खेले गए हैं, एक अफगानिस्तान ने, तीन पाकिस्तान ने जीता। बट ये चीज़ें उतना मैटर नहीं करेगा क्योंकि पाकिस्तान की टीम में काफ़ी यंग प्लेयर्स हैं, तो उनको थोड़ा इनएक्सपीरियंस है, और ये चीज़ मैंने लास्ट मैच में बोली थी, तो ये चीज़ें इतना मैटर नहीं करेगा। बाकी दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो, कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन किस तरीके का स्पिनर है, कौन किस तरीके का पेसर है, ये चीज़ आपको यहाँ देखने मिल जाएगी। इसके अलावा अफगानिस्तान की प्लेइंग इलेवन लास्ट मैच के स्कोर के साथ अगर हम बात करें तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो है गुरबाज हो गए, इब्राहिम जदरान, मोहम्मद नबी, रशीद खान, मुजीब, फारूकी और नवीन उल हक। लास्ट मैच में नबी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, यहाँ से दो दो विकेट मुजीब और फारूकी को, एक विकेट राशिद खान, एक विकेट नवीन उल हक को मिला। बाकी उमर जाई को एक विकेट मिला हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है, कितने ओवर की बॉलिंग करता है। फारूकी, उमर जाई पावर प्ले में, डेथ में फारूकी, नवीन उल हक और रशीद खान। अब इनकी टीम से जो ओवर्स की बॉलिंग किए थे ये डिपेंड करेगा देखो कि किस तरीके की विकेट है। अब वो कैसे देखो, वैसे अगर जैसे लास्ट मैच में स्लो विकेट था तो आप देखो मुजीब, रशीद खान आठ ओवर और यहाँ पे नबी आठ तीन ग्यारह ओवर, यानी बीस में से ग्यारह ओवर स्पिनर्स को मिला। और वैसे भी इनकी टीम स्पिन पे रिलाई करती है, तो अगर पेसर्स के लिए अच्छा विकेट रहेगा, स्पिन के लिए उतना अच्छा नहीं रहेगा, तो हो सकता है नबी के ओवर करते हुए दिख जाए। बाकी ये दोनों तो मेन स्पिनर्स हैं अपनी टीम के, तो हो सकता है पूरे ओवर डाले। और फिर अगर पेसर्स के लिए अच्छा विकेट रहेगा तो फारूकी और नवीन उल हक और रशीद खान, मुजीब, ये चारों मेन बॉलर्स और फिर उमर जाई इनको असिस्ट करते हुए दिखेंगे। और ऐसा भी हो सकता है अगर उमर जाई उस सिचुएशन में महंगे साबित हुए जब पेसर्स के लिए अच्छा विकेट है तो गुलबदीन नायब और Karim Janat can also ball. But अगर वही स्लो विकेट रहा तो फिर स्पिनर्स आपको करते हुए अच्छे खासे ओवर दिखेंगे। फिर नवीन उल हक के जैसे ओवर कटे, ये महंगे साबित हुए थे क्योंकि लास्ट मैच में एक ओवर में तेरह रन भी दे दिया था, तो इनके ओवर कट गए। उमर जाई अगर महंगे साबित होंगे तो उनके ओवर कटेंगे। फजल फारूकी इंपॉर्टेंट बॉलर है, हो सकता है ओवर ना कटे, लेकिन अगर महंगे साबित होंगे तो इनका भी ओवर कट जाएगा, लेकिन शायद इनके ओवर ज़्यादा कटने के चांसेस नहीं रहते क्योंकि प्रॉपर एक बॉलर है अपनी टीम के मेन बॉलर है, ठीक है। तो इस तरीके से ओवर डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट होगा। देखो पिच के अकॉर्डिंग जैसा मैंने आपको समझाया, अभी के लिए तो हम न्यूट्रल विकेट मान के चल रहे हैं, मैंने बेस्ट सिचुएशन बता दिया है कौन किस सिचुएशन में अच्छा ओवर कर सकता है, ठीक है। तो पिच को देखते हुए ओवर डिस्ट्रीब्यूट होगा, मैंने आपको समझाया है, ये मत समझना है कि जो लास्ट मैच में हुआ वही होगा फिर से, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हो सकता है। बाकी इनकी टीम में ये तो पांच ऑप्शन छः ऑप्शन है ही है, ये चीज़ मत भूलना। Gulbadin Naib and Karim Janat can also bowl. अगर पेस के लिए अच्छा विकेट हुआ, सॉरी अगर पेस के लिए अच्छा विकेट हुआ ना तो फिर ये लोग भी बॉलिंग डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। आ, बाकी इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स सकता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया, जैसे नजीबुल्ला जदरान, इब्राहिम जदरान, उस्मान गनी। इफ अगर उस्मान गनी खेलते हैं तो देखो तैंतीस मैच की बत्तीस इनिंग में सात सौ चौंसठ रन है, छब्बीस का एवरेज है, और ये इस टूर्नामेंट इस सीरीज से पहले का फॉर्म है जिसमें एक में चौवालीस, एक में तीस, एक में सत्ताईस का स्कोर आया है। तो इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो दोस्त। यहाँ पे मोहम्मद नबी, करीम जन्नत का अच्छा स्टैट्स है।
उमर जाई का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, ध्यान देना। इसके अलावा ये इनके हर एक बॉलर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, जैसे अड़तीस मैच की अड़तीस इनिंग में उनचास विकेट है मुजीब के। इस तरीके से आपको देखते हुए चलना है, आपको समझ आ जाएगा किस प्लेयर का कैसा स्टैट्स है, रिसेंट फॉर्म क्या है। तो ये चीज़ें अगर आपको पता रहेंगी ना तो आगे आपको और चीज़ें अच्छे से समझने में आसानी होगी, ठीक है। बाकी विजन इलेवन पर साइनअप नहीं किया तो कर लो। आपको पता है कि बीस हज़ार का फ्री गिव डब्ल्यू में भी चल रहा था, तो यहाँ पे फ्री गिव डेली आता है, आपका कोई घाटा नहीं है। जस्ट साइन अप करो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पाँच सौ आर का Signup Bonus भी मिलेगा। गिव अवे डेली मिलता है, उसमें पार्टिसिपेट करो, पैसे कमाओ, कमाए हुए पैसों को इंस्टेंट विड्रॉल करो। If you want आप स्मॉल लीग्स भी खेल सकते हो क्योंकि लोएस्ट एंट्री फीस है। Even batting fantasy, bowling fantasy, reverse fantasy, अलग अलग टाइप के फैंटेसी है जिसमें आप पैसे कमा सकते हो। आप खुद देखो कंपैरिजन करके कि कितना बचत होगा आपका अगर लॉन्ग टर्म में अगर आप सोचेंगे तो, ठीक है। तो कंपैरिजन करके देख सकते हो, बहुत लोएस्ट एंट्री फीस है। इसके अलावा आप डिपॉजिट करके खेलना चाहते हो, क्योंकि देखो लोएस्ट एंट्री फीस है तो डिपॉजिट करके खेलने में कोई दिक्कत है नहीं। तो फर्स्ट डिपॉजिट ऑफर भी चल रहा है थ्री नाइन नाइन से लेके फोर ट्रिपल नाइन के बीच में। ये कोड यूज़ करके आपको हंड्रेड परसेंट का बोनस मिल सकता है, जो कि आप स्मॉलर लीग्स में कुछ एक लीग्स ऐसी बनती है जिसमें पाँच से दस परसेंट तक बोनस यूज़ होता है, तो आप बोनस को यूटिलाइज कर सकते हो ईजिली। धीरे धीरे बोनस यूटिलाइज हो जाएगा, तो बोनस का कोई दिक्कत नहीं है। आप साइन अप कर सकते हो if you are interested. Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ साइन अप कर लो। बाकी देखो पाकिस्तान की playing eleven with recent score, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो अगर आप देखेंगे तो वैसे इमाद वसीम, शदाब खान, जमान खान, एहसानुल्लाह, जो कि थोड़ा एक्सपीरियंस, मतलब ये दोनों तो मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो थोड़ा एक्सपीरियंस भी रखते हैं। आ, बाकी देखो सईम अयूब, मोहम्मद हरीस, ये शफीक, तैयब ताहिर, इन लोगों का परफॉर्मेंस थोड़ा अभी जो पीएसएल में अच्छा रहा था, that's why इन लोगों को मौका दिया गया। पूरी यंग टीम है, उतना इतना इनको एक्सपीरियंस नहीं है, बट आजम खान का भी वही आ, मतलब है एक्सपीरियंस, पीएसएल में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस, बट इंटरनेशनल लेवल का इनको एक्सपीरियंस नहीं है। इनका परफॉर्मेंस मैं अभी आपको दिखा दूंगा पीएसएल में ये लोग क्या करके आए हैं, ठीक है। बाकी इनके जो देखो लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आप देख लेना। अब देखो इनके जो पावर प्ले के बॉलर है, डेथ के bowler Naseem Shah, Zaman Khan power play में, डेथ में नसीम खान, नसीम शाह, एहसानुल्लाह और जमान खान आपको डेथ में दिख सकते हैं। इन्होंने पांच गेंदबाजी यूज़ किए थे जो कि चार चार ओवर करते हुए दिखेंगे, जो कि इनके main spinner Shadab Khan, then Imad Wasim और ये तीन पेसर्स। If अगर नीडेड होता है तो ये लोग फ़हीम अशरफ को भी गेंदबाजी दे सकते हैं अगर नीडेड है तो। नीडेड क्या मतलब एक आध ओवर डाल सकते हैं ज़रूरत पड़ी तो, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा इनका परफॉर्मेंस देखते हुए चलते हैं। लाइक आजम खान का रिसेंटली परफॉर्मेंस देखो काफ़ी अच्छा है। मोहम्मद हरीस का परफॉर्मेंस देखो, ये रिसेंटली ये वाला, ये पीएसएल का, ये काफ़ी अच्छा है। इस तरीके से आपको परफॉर्मेंस देखने मिलेगा। शान मसूद खेल नहीं रहे थे, अदरवाइज तीस का एवरेज अच्छे प्लेयर है। सईम अयूब का परफॉर्मेंस देखो काफ़ी अच्छा है। डोमेस्टिकली इन सब ने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। ए शफीक का इंटरनेशनल स्टैट्स उतना अच्छा नहीं है, बट डोमेस्टिकली इनका स्टैट्स अच्छा है, अट्ठाईस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, बट स्टार्टिंग में इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था पीएसएल में। इफ्तिकार को ये लोग खिला नहीं रहे, छब्बीस का एवरेज है, आप देख सकते हो अच्छा स्टैट्स है। तैयब ताहिर बयालीस का एवरेज है, रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे तो बेहतर है और डोमेस्टिकली बयालीस का एवरेज बहुत मायने भी रखता है। इसके अलावा शदाब खान, मोहम्मद नवाज, इमाद वसीम, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है।
फ़हीम अशरफ थोड़े डिसेंट से ऑलराउंडर है। यहाँ पे नसीम शाह, मोहम्मद वसीम, एहसानुल्लाह और अबरार अहमद, सॉरी जमान खान इनके लिए इंपॉर्टेंट है। मिस्टेकनली अबरार अहमद मेरे से जो है बोल्ड हो चुके हैं, येलो कलर से मेंशन हो चुके हैं। तो इस तरीके से आपको इनके प्लेयर का स्टैट्स भी देखते हुए चलना है ताकि ये आपको आगे और चीज़ें समझने में हेल्प करे, ठीक है। अब थोड़ा हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेते हैं, जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तो किस प्लेयर का कैसा परफॉर्मेंस है। बैटिंग से देखो ना, अफगानिस्तान से किसी का अच्छा रिकॉर्ड है, डिसेंट सा रिकॉर्ड है नबी जदरान और इब्राहिम जदरान का। और पाकिस्तान की तरफ से एक मैच में इफ्तिकार अहमद ने तीस रन बनाया, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है, उतना अच्छा नहीं है। बॉलिंग से बात करें तो फजल फारूकी दो मैच में पाँच, रशीद खान तीन मैच में पाँच है, बाकी नबी चार मैच में चार विकेट है, इमाद वसीम दो मैच में तीन, एहसानुल्लाह एक मैच में दो। इस तरीके से आप इनका हेड टू हेड स्टैट्स देख के चल सकते हो। अगर हम बात करें वेन्यू स्टैट्स की तो देखो यहाँ पे गुरबाज का 20 के एवरेज से रन है, उसके बाद एन अहमद का 22 के एवरेज से रन है। अगर हम इंटरनेशनली बात करें तो नजीबुल्लाह जदरान 25 का एवरेज है, गुरबाज 35 का एवरेज है और इब्राहिम जदरान 32 का एवरेज है। ऐसे ही अगर हम पाकिस्तान की तरफ से बात करें तो यहाँ पे तो इनका तो किसी का सही नहीं है, बट यहाँ नीचे देखेंगे इंटरनेशनली तो सैम अयूब एक मैच में सत्रह और इमाद वसीम दो मैच में अठारह का एवरेज है और इफ्तिकार अहमद एक मैच में तीस का एवरेज है। बॉलिंग से अगर हम बात करें तो अफगानिस्तान की तरफ से रशीद खान छः मैच में चार, नबी सात मैच में चार, फारूकी तीन मैच में दो, सॉरी तीन मैच में तीन और नवीन उल हक चार इनिंग में तीन। रशीद खान इंटरनेशनली नौ इनिंग में सत्रह विकेट है, मुजीब रहमान सात इनिंग में चौदह विकेट है इंटरनेशनली, मोहम्मद नबी सत्रह इनिंग में तेरह विकेट है इंटरनेशनली। तो इंटरनेशनल रिकॉर्ड भी आप देखते हुए चल सकते हो। यहाँ पे फ़हीम अशरफ का रिकॉर्ड अच्छा है पाकिस्तान की तरफ से आठ इनिंग में पंद्रह, इमाद वसीम दस मैच में ग्यारह, सदाब खान पाँच मैच में सात, नवाज दो मैच में चार, नसीम शाह तीन मैच में चार। इन लोगों का रिकॉर्ड, ये वेन्यू स्टैट्स है, यानी इस ग्राउंड पे जब ये दोनों टीम के प्लेयर्स खेलते हैं तो किसका कैसा रिकॉर्ड है। अब थोड़ा प्लेयर बैटल देख लेते हैं, जब दोनों टीम के आ, मतलब एक दूसरे के सामने आते हैं प्लेयर्स बॉलर्स तो किसका कैसा रिकॉर्ड है। देखो गुरबाज को नसीम शाह ने पच्चीस गेंदों में तीन बार आउट किया है, ये प्रूफ है कि बाहर जाती हुई गेंदों को या अंदर आती हुई गेंदों को ये अच्छा नहीं खेल पाते। इमाद वसीम पच्चीस गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं। बाकी नजीबुल्लाह जदरान को सदाब खान तेईस गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं, नबी को नसीब नसीम शाह आठ गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं, करीम जन्नत इमाद वसीम सॉरी इमाद वसीम ने करीम जन्नत को भी ग्यारह गेंदों में दो बार आउट किया। तो इमाद वसीम बॉलिंग से इंपॉर्टेंट होते हैं, नसीम शाह बॉलिंग से इंपॉर्टेंट होते हैं यहाँ पे। इसके बाद अगर हम बात करें पाकिस्तान के प्लेयर का तो देखो ए शफीक को मोहम्मद नबी ने एक बार आउट किया, फारूकी ने एक बार आउट किया, मोहम्मद हरीस को रशीद खान, नबी फारूकी ने एक बार आउट किया है, सैम अयूब को नवीन उल हक ने एक बार आउट किया है, तैयब ताहिर को रशीद खान ने एक बार आउट किया, मतलब एक एक बार आउट हुए हैं ज़्यादातर। सदाब खान को रशीद खान ने बाईस गेंदों में तीन बार और इमाद वसीम को एन अहमद ने पाँच गेंदों में दो बार आउट किया। एन अहमद अभी खेल नहीं रहे। तो ये कुछ इनका प्लेयर बैटल था जिससे आपको ये समझ आ रहा होगा कि किस प्लेयर का कौन से बैट्समैन के सामने सॉरी कौन से बॉलर के सामने अच्छा रिकॉर्ड है नहीं है। तो इस चीज़ों को आप इंप्लीमेंट कर सकते हो अपनी टीम में अगर आपको किसी का सिलेक्शन पे कंफ्यूजन है तो। बाकी अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ, देखेंगे कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में हमारे लिए अच्छा पिक रहेगा और नहीं रहेगा।
गाइस जो अभी के लिए हम टीम बनाएंगे वो ये चीज़ समझ के बनाएंगे कि एक न्यूट्रल विकेट है।
ओवरऑल किस तरीके का विकेट यूज़ हो रहा है वो आफ्टर टॉस पता चलता है, मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा टेलीग्राम पे, और कौन किस तरीके के विकेट पे अच्छा खेल लेता है उसके अकॉर्डिंग हम सिलेक्शन फिर चेंज करेंगे, ठीक है। मैं आपको बताते चलूँगा कौन किस विकेट का अच्छा खिलाड़ी है ताकि आपको समझ आ जाए ईजिली और आ-, आप इजीली अपनी टीम बना पाएँ, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में गुरबाज, सैम, सॉरी गुरबाज, आजम खान और मोहम्मद हरिस, तीन अच्छे ऑप्शन है। बैटिंग विकेट के तो तीनों ही अच्छे खिलाड़ी हैं, बट विकेट कीपिंग जो अपनी अपनी टीम से कर रहा है, अफगानिस्तान की तरफ से गुरबाज और पाकिस्तान की तरफ से आजम खान, ठीक है। बट आजम खान मिडल ऑर्डर में खेलते हैं और मोहम्मद हरिस ओपन करते हैं। और गुरबाज की बात करें तो ये, अ, ओपन करते हैं और विकेट कीपिंग भी करेंगे, तो सेफ पिक तो गुरबाज होते हैं। हालांकि बैटिंग विकेट के ये अच्छे खिलाड़ी है, बट जब स्लो विकेट आता है तो इनका भी थोड़ा इनकंसिस्टेंसी दिखने लगता है। और एक चीज़ है कि चूंकि ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं, तो एक सेफ ऑप्शन है, डेट्स मैंने ले लिया। आजम खान को अगर आप लेना चाहते हो तो देखो जब इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करे, लास्ट मैच में जीरो पे गए, बट ये हर मैच में जीरो पे नहीं जाएंगे। इनके पास अच्छी फॉर्म थी पीएसएल में और ये बड़ा स्कोरिंग कर सकते हैं, बहुत तेज़ी से रन बना सकते हैं, मैच को अच्छा फिनिश कर सकते हैं। तो you can consider अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करती है तो। उसके बाद मोहम्मद हैरिस, अगर इनकी टीम चेज कर रही है, आपको लगता है कि बैटिंग विकेट है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि मैं बता दूंगा अगर मेरे को पता चलता है तो, तो अगर बैटिंग विकेट है यू कैन ट्राई कोई भी इनिंग में, फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग, क्योंकि ओपन करते हैं। बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, पीएसएल में इनका जो परफॉर्मेंस आया था, जो कंसिस्टेंट स्कोरिंग कर रहे थे, उसमें ये मिडल ऑर्डर में खेल रहे थे टू डाउन तक, बट जब ये ओपन कर रहे थे ना स्टार्टिंग के टूर्नामेंट में, तो इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं था, तो ओपनिंग स्लॉट में फिर यहाँ पे खेल रहे हैं और फिर फ्लॉप हुए। बट मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ओपनिंग स्लॉट पे अच्छा नहीं कर पाएंगे, कर सकते हैं अगर बैटिंग विकेट हुआ तो, बट रिसेंटली ओपनिंग स्लॉट पे इनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, मिडल ऑर्डर में थोड़ा परफॉर्मेंस अच्छा था, ठीक है। बाकी जजाई हसीबुल्ला खेल नहीं रहे। उसके बाद शान मसूद खेल नहीं रहे, खेलते तो एक मस्ट पिक की कैटेगरी में आते हैं, टेक्निकल बल्लेबाज हैं। उसके बाद नजीबुल्ला जदरान अच्छे हिटर हैं, कंसिस्टेंट हिटर है, बट पता नहीं इनका फॉर्म जो है रिसेंटली बहुत ख़राब चल रहा है, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है इनका, ठीक है। तो अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करती है, आप इनको क्वालिटी के ऊपर बैक करना चाहते हो तो कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि तगड़े हिटर हैं, मैच को अच्छा फिनिश करना जानते हैं, सिचुएशन के अकॉर्डिंग खेलना जानते हैं, कंसिस्टेंट हिटिंग भी कर लेते हैं, बट फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है जिस वजह से मैंने नहीं लिया हुआ है, और बैटिंग भी थोड़ी नीचे। इफ्तिकार अगर खेलते हैं तो आप कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि इनकी टीम की बल्लेबाजी उतनी स्ट्रांग है नहीं, तो हो सकता है बल्लेबाजी आ जाए इनकी, बट अभी खेल नहीं रहे यार। और मैंने इब्राहिम जदरान को लिया हुआ है, जो कि वन ऑफ the best बल्लेबाज थे वर्ल्ड कप के टाइम पे, इनकी टीम से लगातार स्कोरिंग की थी और इनके पास क्षमता है लगातार स्कोरिंग करने की, इसलिए मैंने इनको बैक किया हुआ है। तैयब ताहिर डोमेस्टिकली बहुत टैलेंटेड है, कई बार इन्होंने अपने आप को प्रूव किया है, 42 का एवरेज है। आप ओवरऑल देखेंगे तो इनका जो परफॉर्मेंस रहा था पीएसएल में वो ठीक ठाक रहा था, मतलब बड़ा स्कोरिंग आया था बट कंसिस्टेंसली नहीं आया था। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, जब बड़ा ये टेक्निकल बल्लेबाज है, बड़ा स्कोर बनाने में कोई टाइम नहीं लगेगा इनको, ठीक है। बस ये है कि इंटरनेशनल लेवल का क्रिकेट है तो थोड़ा सा विकेट भी, अ, बल्लेबाजों के लिए उतना अच्छा नहीं था लास्ट मैच में, तो इसलिए परफॉर्मेंस नहीं आ पा रहा है। लेकिन इनका परफॉर्मेंस मोस्टली आ सकता है, तो you can try in small league also. But अभी के लिए मेरी टीम में जगह नहीं बनी है क्योंकि मैंने ए शफीक को लिया हुआ है। अब ए शफीक को इसलिए लिया है क्योंकि देखो इनको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, इन्होंने टेस्ट मैचेस वगैरह खेल चुके हैं, लेकिन आ, इनका जो परफॉर्मेंस भी रहा है ये थोड़ा सा उस टाइप के प्लेयर हैं जो अपना विकेट जल्दी नहीं देते हैं। और इनका जो परफॉर्मेंस लास्ट के पीएसएल के पाँच मैच में एक मैच में अच्छा था, बाकी में फ्लॉप रहता, but starting of the tournament इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था, तो इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। अदरवाइज आप इनके जगह तैयब ताहिर को लेके जा सकते हो। सैम आयूब को लिया है, ये भी टेक्निकल बल्लेबाज है और अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, मोस्टली इन्होंने अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है पीएसएल में, मैंने इनको लिया हुआ है। अगर बैटिंग विकेट होता है तो you can consider, otherwise आप इनको या शफीक को किसी एक को छोड़ के अदर प्लेयर को लेके जा सकते हो। उस्मान गनी को खिला नहीं रहे इनकी टीम, पता नहीं क्यों, ये अच्छे बल्लेबाज हैं बट इनकी टीम इनको खिलाती नहीं, तो ज़्यादा बात करेंगे नहीं। बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद नबी टू डाउन बल्लेबाजी, प्लस अगर जैसे लास्ट मैच लास्ट मैच के जैसा विकेट रहा तो इनको गेंदबाजी भी मिल सकती है, प्लस ये आपको बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं, क्योंकि जिस टाइप की इनकी टीम है देखो बल्लेबाजी तो किसी भी सिनेरियो में आ सकती है, चेजिंग में भी आ सकती है और गेंदबाजी भी कर रहे हैं क्योंकि स्लो विकेट यूज हो रहा है, तो उस हिसाब से अच्छे पिक। इमाद वसीम, इनका जो बॉलिंग में आपने रिकॉर्ड देखा था प्लेयर बैटल में अफगानिस्तान के टीम के प्लेयर्स के आगे काफ़ी अच्छा था और अभी पीएसएल में फॉर्म भी अच्छा था और चार ओवर पूरे कर रहे हैं और बल्लेबाजी भी आने के अच्छे खासे चांसेस हैं क्योंकि एन एक्सपीरियंस बैटिंग ऑर्डर है इनकी टीम का, इसलिए। बाकी सदाब खान मेन स्पिनर, बल्लेबाजी में भी अच्छे हाथ दिखा सकते हैं और चार ओवर पूरे करेंगे, कप्तानी के भी अच्छे मटेरियल है, थोड़ा फॉर्म इनकंसिस्टेंट रहा है इनका बट ओवरऑल अच्छे पिक रहेंगे। मोहम्मद नवाज खेल नहीं रहे, गुलाबदीन नायब एज अ बैटर ही खेल रहे हैं, अगर पेस के लिए अच्छा विकेट रहा तो हो सकता है एक आध ओवर गेंदबाजी कर जाए, बट गेंदबाजी बल्लेबाजी से वन डाउन आ रहे हैं। देखो इनके पास एक्सपीरियंस है, एक टाइम पे ही अफगानिस्तान के कप्तान हुआ करते थे, बट ये चीज़ है कि थोड़ा सा उसके बाद गैप हो गया और अभी इनको उतना मौका मिलता नहीं, कभी बैटिंग से कभी बॉलिंग से नहीं मिलता है, तो ये चीज़ है। बैटिंग ऑर्डर भी फिक्स नहीं रहता इनका, ठीक है, कभी एज अ फिनिशर खेलते हैं, कभी इनको वन डाउन भेज दिया जाता है, तो इसलिए अभी के लिए मैंने नहीं लिया हुआ है, बट कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस आ सकता है because experience खिलाड़ी हैं। फ़हीम अशरफ भी एज अ बैटर ही खेल रहे हैं, बट जरूरत पड़ी तो बॉलिंग डाल सकते हैं और एक आध बार आप इनसे देख सकते हो, ठीक है। डिसेंट से ऑलराउंडर है, उतने खराब नहीं तो उतने अच्छे भी नहीं। उमर जाई ये थोड़ा सा इम्पोर्ट, अगर आप इनका स्टैट्स देखेंगे तो उतना इंप्रेसिव नहीं रहेगा ओवरऑल रिकॉर्ड मैंने जो आपको दिखाया, बट इनका जो एक सिनेरियो है रिसेंटली फॉर्म इनका काफ़ी अच्छा है बॉलिंग से, पीएसएल में भी अच्छा फॉर्म था, अभी लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाला, तीन ओवर में बीस रन दिए थे दिए थे I think. But एक चीज़ का थोड़ा सा दिक्कत ये है कि इनकी टीम इनको डेथ में यूज़ नहीं कर रही है, ये तो प्रॉपर क्लियर है। पीएसएल में भले एक आध एक आध मैच में डेथ में आया था, बट यहाँ पे नहीं आ रहे क्योंकि इनकी टीम नवीन उल हक, फजल हक फारूकी और रशीद खान खुद वो लोग डेथ में आते हैं। अगर इनमें से किसी का दिन खराब रहा या फिर उमर जाई का दिन कुछ ज़्यादा ही अच्छा रहा, तब ये आपको डेथ में दिख सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, इसलिए मैंने इनको नहीं लिया। करीम जन्नत बैटिंग वाइज भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बट बॉलिंग मिल नहीं रहा और बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है, तो स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की पिक रहेंगे, बट ओवरऑल मिनी जीएल और उसमें ट्राई कर सकते हो जीएल में। बाकी रशीद खान तो मस्ट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी नहीं हो, कैसा भी विकेट हो, विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर है। नसीम शाह एक आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं। अफगानिस्तान के कुछ एक बल्लेबाज ऐसे हैं जिनको परेशान किया था इन्होंने अच्छा खासा, हमने प्लेयर बैटल में देखा था, बट इनका थोड़ा विकेट निकालने की क्षमता थोड़ी इनकंसिस्टेंसी रहती है। हालांकि इन, इनका लाइन लेंथ काफ़ी तगड़ा रहता है जिसके हिसाब से, और इनके पास पेस भी अच्छा खासा रहता है जिसके हिसाब से ये कभी भी फर्स्ट इनिंग में अच्छे पिक रहते हैं, क्योंकि दथ में आ सकते हैं भले फॉर्म अच्छा ना हो, क्योंकि दथ में कभी भी बल गेंदबाज को अच्छे विकेट मिल जाता है और इनका लाइन लेंथ तो प्रॉपर रहता है, ठीक है। तो इसलिए ये अच्छे पिक रहेंगे, खास करके फर्स्ट इनिंग में। मैंने मुजीब को लिया हुआ है, अगर फिर से स्लो विकेट हुआ तो मैं मुजीब को लेकर जा सकता हूँ। अब रीज़न क्या है, मुजीब ना थोड़े से ऐसे बॉलर हैं जो कि विकेट लेते हैं तो खूब विकेट लेते हैं, अदरवाइज विकेट लेस जाते हैं। आ, इसका इनका जो आप स्टैट्स भी देखेंगे ना तो इनका स्टैट्स काफ़ी अच्छा है, मतलब ओवरऑल अगर आप इनका स्टैट्स देखेंगे तो वो काफ़ी अच्छा है, बट विकेट निकालने की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गड़बड़ रहती है, कभी कभार ये विकेट लेस जाते हैं, इसलिए मैंने अभी के लिए तो इनको लिया हुआ है स्लो विकेट देखते हुए। बट अगर स्लो विकेट नहीं रहा, बैटिंग विकेट रही, पाटा विकेट रही, तो आप इनके जगह पे नसीम शाह को लेके जा सकते हो, या फर्स्ट इनिंग में अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो नवीन उल हक को लेके जा सकते हो, ठीक है। तो ये डिपेंड करेगा। बाकी फजल हक फारूकी मस्ट पिक रहेंगे, कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो। इसके अलावा मोहम्मद वसीम खेल नहीं रहे। और यहाँ से अगर हम बात करें एहसान उल्लाह की, तो इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था पीएसएल में भी, और मस्ट पिक रहेंगे चाहे कोई भी इनिंग हो, ठीक है। तो आप इनको हल्के में मत लीजिएगा, फर्स्ट इनिंग में दत्त में भी आ सकता है, अच्छी खासी पेस है, पीएसएल में काफ़ी इंप्रेस किया हुआ था। नवीन उल हक ओवर कट गया लास्ट मैच में, बट फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आती है और पेसर्स मतलब जैसे कि पाटा विकेट रहता है, तो आप इनको अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि उस समय दत्त में ये विकेट लेके जा सकते हैं। बाकी नीचे ये ऐसा नहीं कि सेकंड इनिंग में विकेट नहीं ले सकते, सेकंड इनिंग में भी विकेट टेकिंग बॉलर है। अगर मैच फंसता है सेकंड इनिंग में दत्त में आएंगे तो वहाँ पे भी गुच्छे में विकेट मिल सकते हैं, तो सिचुएशन वाइज ट्राई करना है। बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन, हाँ हाँ जमान खान है एक अच्छे ऑप्शन जिनका रिसेंटली परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, बट एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था इनकी टीम का बॉलिंग काफ़ी मजबूत था और उसकी आड़ में इनको भी विकेट मिल जाते थे, बट इंटरनेशनली अभी तक इनको प्रूव करना बाकी है, इसलिए स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की ऑप्शन रहेंगे। बट हाँ, चूँकि जैसा मैंने आपको बोला कि वहाँ पे अच्छे बॉलर्स की उसमें छत्र छाया में रहे हैं, तो हो सकता है अच्छे इनको वो मिले हो, जिस तरीके से इनका इंप्रूवमेंट आपको देखने भी मिले बहुत जल्दी, ठीक है। बाकी नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो।
लिए जो टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है। देखो ये टीम में मैंने आपको बताया है कि अभी जो पिच है वो हमने न्यूट्रल पिच समझते हुए टीम बनाया। जो पिच हमें पता चल जाएगा कि कौन सी पिच हो, यूज़ हो रही है, तो मैंने आपको सब बताया है कि कौन से बैट्समैन, कौन से बॉलर, कौन से ऑलराउंडर, कौन से विकेट कीपर की जगह पे हम चेंजेस कर सकते हैं किस सिचुएशन में, तो उसके अकॉर्डिंग चेंजेस जरूर करना है। ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम टेम्परेरी, ये टेम्परेरी टीम है, फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। बट वैसे देखो आप खुद भी चेंजेस कर सकते हो, मैंने सारी चीज़ें तो एक्सप्लेन की है वीडियो में, तो आपको मेरी टीम की तो जरूरत पड़ेगी नहीं। हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आता है आफ्टर टॉस की कौन से विकेट यूज़ हो रही है वो पता चलता है, तो मैं वो ज़रूर टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करने की कोशिश करूँगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब देखो जो एसएल के कैप्टन वाइस कैप्टन है सदाब खान, रशीद खान, नबी और इमाद वसीम।
स्पिनर्स अगर स्लो विकेट रहता है तो, बाकी अगर बैटिंग विकेट रहेगा या जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो तो गुरबाज, हैरिस, इब्राहिम जदरान, ए शफीक, सैम आयु, इनको जरूर ट्राई कर लेना, खास करके जब बैटिंग विकेट रहता है या जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। ट्रंप पिक के तौर पर नजीबुल्लाह जदरान, उमर जाई, नसीम शाह, नवीन उल हक, गुलबदीन नायब और तैयब ताहिर, इन लोगों को जरूर ट्राई कर लेना अपनी टीम में as a player. Trump pick के तौर पे सबका सिचुएशन समझाया, कौन किस सिचुएशन में अच्छा हो सकता है नहीं हो सकता है। जो टीम में Shadab Khan captain, vice captain Rashid Khan है, आप इमाद वसीम और मोहम्मद नबी को भी कर सकते हो, जिसको बहुत लोग करेंगे। बाकी इस टीम में क्या चेंजेस होंगे नहीं होंगे सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है मैं ऑलरेडी, ठीक है। होप करता हूँ आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा हो। ये शफीक की जगह मोहम्मद हैरिस को या आजम खान को लेकर जा सकते हो, जैसा मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया। होप करते हैं आपने ये वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। सीखा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।